नमस्कार दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ भारत ये मसाले भारत के साथ साथ पूरी दुनिया में अपने अनूठे स्वाद वा औशधिये गुनों के कारण विशेश महत्वर रखते हैं इन मसालों का प्रयोग कई परकार के व्यंजनों, सौंद्रे उत्पादों, खादे पदार्थों और दवाईयों के निर्मान में भी किया जाता है आज हम आपको एक कैसे ही मसाले के बारे में बताएंगे जो औशधिये गुनों से भरपूर है वे मसाला है चकरफूल जिसका प्रयोग भोजन बनाते हुए किया जाता है गहरे भूरे रंग के तारे जैसे दिखने वाले इस मसाले को हिंदी में चकरफूल वा अंग्रेजी में स्टार एनिस कहा जाता है खासकर चकरफूल का प्रयोग दक्षिन भारत में वेंजन बनाने के दरान किया जाता है इसमें कुछ ऐसे तत्व पाये जाते हैं जो बैक्टीरिया और फंगस को खत्म करते हैं स्टार एनिसी यानी चकरफूल में फलू को दूर करने वाले गुन भी पाये जाते हैं जिससे शरीर की रोग प्रतिरोदक शमता बढ़ती है चकरफूल के फाइदे पाचन तंतर में करे सुधार चकरफूल का सेवन करने से पाचन संबंदी समस्याओं से राहत मिलती है जिससे पाचन तंतर में सुधार होता है और पाचन तंतर सही रहता है इसके सेवन से पेट की गैस, पेट दर्द, सूजन, अपच, उल्टी, पेट फूलने की पेट में एंठनवा कब्ज आदी समस्याओं से निजात मिलती है सरदी खांसी में है फाइदे मंद चकरफूल में पाये जाने वाले थाइम और एथाल नमक तत्व शरीर को गर्म रखते हैं ये तत्व सरदी खांसी वा जुकाम की समस्या में आराम दिलाते हैं इसकी चाय बनाकर पीने से गले के दर्द में आराम मिलता है संक्रमन से करे बचाव चकरफूल में पाये जाने वाले एंटी फंगल गुन संक्रमन से बचाव करते हैं इसके प्रयोक से तवचा के संक्रमन यानि इंफेक्शन से बचाव होता है शारीरिक दर्द को करे दूर चकरफूल में शारीरिक दर्द को दूर करने वाले तत्व पाये जाते हैं रात को सोने से पहले चकरफूल के पाउडर को दूद में मिला कर पीने से बढ़िया नीन आती है और शारिरिक थकावट वा दर्द में अराम मिलता है इसके लवा चकरफूल के तेल या चकरफूल के पाउडर को नारियल तेल में मिलाकर मालिश करने से जोडों का दर्द भी ठीक होता है चोट के दर्द वा घाव को करे ठीक चकरफूल से निकलने वाले तेल में अंटी सेप्टिक गुन मौजूद होते हैं इसलिए इसे घाव वा चोट पर लगाने से फायदा होता है इसे लगाने से दर्द ठीक होता है और घाव जल्दी भरता है बढ़ती उमर के परभाव को रोके चकरफूल में बढ़ती उमर के परभाव को कम करने वाले गुन पाए जाते हैं इसमें विटामिन A और C के साथ ही भरपूर मातरा में अंटी आक्सिडेंट भी पाये जाते हैं ये तत्व शरीर में पाये जाने वाले फ्री रेडिकल्स को कंट्रोल करते हैं जिससे बढ़ती उमर के लक्षन कम होते हैं चिंता वा तनाव को करे कम चकरफूल का तेल खुश्बूदार होता है जो तन मन को तरो ताजा कर देता है इस तेल का प्रियोग अरोमा थेरपी में भी किया जाता है चिंता तनाव वा अफसाद आग से रहत दिलाने में चकरफूल का तेल मदद करता है यौन स्वास्ते में करे सुधार चकरफूल के सेवन से यौन स्वास्ते में सुधार होता है इसके नेमे सेवन से यौन स्वास्ते सही रहता है इसके लिए एक गिलास पानी या दूद में चकरफूल का पाउडर मिला कर पीने से फाइदा होता है मुह की दुरगंद को करे दूर चकरफूल में एंटी बैक्टीरियल गुन भी पाए जाते हैं जो मुह की दुरगंद को दूर करते हैं इसका प्रयोग चाय बनाते हुए भी किया जा सकता है इसके सेवन से मूँ में दुरगंद पैदा करने वाले बैक्टिरिया नश्ट हो जाते हैं इसका प्रयोग बैक्टिरिया के कारण होने वाले रोगों वा समस्याओं में फाइदे मंद रहता है इसके सेवन से अस्थमा और खांसी जैसे रोग ठीक होते हैं स्तनपान करवाने वाली महिलाओं के लिए है फाइदे मंद स्तनपान करवाने वाली महिलाओं के लिए इसका सेवन बेहद फाइदे मंद है चकरफूल के पाउडर को चाय या दूद में मिला कर पीने से स्तनपान करवाने वाली महिलाओं में दूद के उत्पादन में बढ़ोतरी होती है विशेश नोट चकरफूल की तासीर गर्म होती है इसलिए इसका सेवन साफधानी से करना चाहिए जो लोग किसी रोग से गरस्त हैं और कोई दवाई खा रहे हैं उन्हें इसका सेवन डॉक्टर की सलाह से करना चाहिए सो दोस्तों यह थी चकरफूल के और शदिये गुनों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रहे डी फाइव चैनल हिंदी के साथ